Hello everyone and welcome to this session. और जो सेशन है वो ऑनलाइन सेशन है और हमें पता है कि इस समय पर पीजीटी कंप्यूटर साइंस का जो सिलेबस है वो चेंज हो गया है और लगभग एक वीक से दो वीक हो चुका है, मतलब पीजीटी कंप्यूटर साइंस का जो सिलेबस है वो यहाँ से चेंज हो गया है। और ये एक्चुअल में बहुत अच्छी न्यूज़ है। मैं न्यूज़ अच्छी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कई सारे ऐसे सिलेबस जो थे वो बहुत ज़्यादा आउटडेटेड थे। जैसे वीबी स्क्रिप्ट आप यूज़ करते हो, वीबी आप बेसिक को यूज़ करते हो या फिर फ्लैश आप यूज़ करते हो, तो ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो आज से दस से बारह साल पहले, पंद्रह साल पहले वो सिलेबस मतलब जो सॉफ्टवेयर है वो बंद हो चुके हैं और वो बहुत टाइम से सेम ही सिलेबस वहाँ पर चल रहा था। तो अब हमने क्या किया है, because मैंने आपको पहले भी स्टूडेंट्स को मेंशन किया था, पहले भी मैंने आपको बताया था कि because हमारा सिलेबस चेंज हो रहा है, you know इस वजह से it is important कि हमारा सिलेबस चेंज होना चाहिए। ओके, तो क्या चेंजेस हैं मैं आपको यहाँ से मेंशन कर रहा हूँ और उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हमारी जो लाइव क्लासेस है वो कैसी रहेगी उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ से बताऊंगा। ओके, तो सबसे पहले आप सिलेबस को चेक कर लेते हैं। तो पहले हमारे पास जो पुराना सिलेबस था वहां पर ये एक ऐसा एरिया है जो सेम रहेगा, इसके अंदर कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं रहे हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, डिजिटल लॉजिक के अंदर भी कोई सिलेबस यहाँ पर चेंजेस नहीं हुए हैं, लेकिन जो चेंजेस हुए हैं वो हमारे पास प्रोग्रामिंग टूल बेसिक, मतलब विजुअल बेसिक, इसको हमने चेंज कर दिया है, वो यहाँ से हटा दिया है। इवन पहले जो डेटा स्ट्रक्चर्स हम लोग यूज करते थे वो सी और सी प्लस प्लस के बेसिस से हुआ करते थे, तो इसी वजह से जो डेटा स्ट्रक्चर है, इवन दो डेटा स्ट्रक्चर अभी भी एग्जिस्ट करता है, लेकिन वो अब वो पाइथन में आता है, वो अब you know वो सी सी प्लस प्लस से नहीं आता। उसके अलावा programming in C plus plus भी सिलेबस से हट चुका है, राइट। रिलेशन अलजेब्रा ये अवेलेबल है, बिजनेस कंप्यूटिंग जो है वो बंद हो चुका है और वीबी नो वेब डेवलपमेंट जो है वो भी यहाँ से रिमूव हो चुका है। यानी कि आपके पास एक्स एम एल आपको नहीं पढ़ना, आपको एच टी एम एल नहीं पढ़ना है, आपको ए एस पी को भी आपको नहीं पढ़ना है। उसके अलावा आपके पास वीबी स्क्रिप्ट और जावा स्क्रिप्ट, ये दोनों एरियाज भी यहाँ से रिमूव हो चुके हैं। मल्टीमीडिया ऑथरेटिंग टूल्स ये भी यहाँ से रिमूव हो चुके हैं, लेकिन कम्युनिकेशन नेटवर्क कॉन्सेप्ट जो है वो अभी भी यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। तो ऐसा नहीं है कि पूरा सिलेबस चेंज हो चुका है, बस ऐसे एरियाज, ऐसे टॉपिक को हमने यहाँ से हटाया गया है जो अब वो यूज नहीं करते, राइट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था क्योंकि ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर थे जो अब कोई यूज ही नहीं करता है, राइट। आज से पंद्रह साल पहले का जो सिलेबस था आज भी वही सिलेबस रहा है और it is important कि ये सिलेबस चेंज होना चाहिए था। ओके, अब अगर आप चेक करेंगे यहाँ पर अब नया सिलेबस क्या रहेगा, मैं आपके साथ मेंशन कर देता हूँ यहाँ से। और सबसे पहले कंप्यूटर आर्किटेक्चर, ये टॉपिक जो है वो पहले से सेम है, जो पहले था वो आज भी ऐसा कैसा है। ऑपरेटिंग सिस्टम, डिजिटल लॉजिक वो भी पहले से था, अभी भी ऐसा रहा है। अब जो चेंजेस हुआ है यहाँ पर इन्होंने Python, right, computational thinking and programming Python यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। उसके अलावा सोसाइटी लॉ एंड एथेटिक्स ये भी यहाँ से एथिक्स ये भी यहाँ से कवर हो चुका है। अब ये जो दोनों चेंजेस हैं ये बहुत पॉजिटिव है, राइट। कोई बोलता है कि सर ये अच्छा नहीं है, ये एक्चुअली बहुत अच्छा प्रॉफिट, ये बहुत ही अच्छा you know changes है और मैं खुद पर्सनली बोलता हूँ कि ये एक ऐसा टॉपिक है जो अब स्टूडेंट्स के लिए फ्यूचर में भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। देखो एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। जनरली जो पीजीटी की तैयारी जो बच्चा करता है, राइट, अगर मैं एज ए स्टूडेंट के बारे में बात करूँ, देखो दो तरह के हमारे पास एक चीज़ें हमारे पास आती हैं, एक एज ए टीचर और दूसरा एज ए स्टूडेंट। तो ये जो सिलेबस है वो स्टूडेंट के लिए बनाया गया है, क्योंकि हमें पता है कि जब इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बच्चे पढ़ाई करते हैं, यानी कि जब आप अपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में आप कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट को आप चूज करते हो, तो उसके अंदर उन्होंने ये प्लान किया है कि फ्यूचर में अगर कोई बच्चा as a I T field पे काम करना चाहता है या फ्यूचर में कौन से सॉफ्टवेयर यूज होने वाले हैं, उसके सिलेबस, उसके बेसिस पर ही सिलेबस यहाँ पर बनाया गया है, राइट। तो पाइथन जो है वो भी यहाँ से ऐड हो गया है और मुझे पता था कि पाइथन मैंने पहले भी अपने यूट्यूब की क्लासेस पे भी मैंने पाइथन की क्लास हम लोग पहले कर चुके हैं, क्योंकि मुझे पता है कि फ्यूचर में पाइथन आने वाला है। और कई सारे अलग अलग एग्जाम्स होते हैं, जैसे दो तरह के एग्जाम होते हैं, एक होता है हमारे पास सेंटर वाला एग्जाम, जैसे आपके पास KVS है, और ऐसे हर एक स्टेट का एग्जाम होता है, जैसे डी ट्रिपल एस बी है, या फिर आपके पास यूपी टीचर टीचर आपके पास है, या फिर हर एक स्टेट पे आप जाएंगे, चाहे आप आंध्रा से हैं, आंध्रा का खुद का पीजीटी का एग्जाम होता है, उसी तरीके से आप let suppose J and K से आप जा रहे हो जम्मू एंड कश्मीर, तो वहां पर भी खुद का एग्जाम होता है। तो वो हर जगह पर ये सेम चीज वहां पर भी आती है, राइट। उसके अलावा कंप्यूटर नेटवर्क्स, ये जो कॉन्सेप्ट है वो सेम ही है, पहले भी ऐसा था, आज भी ऐसा ही है। फिर डी बी एम एस भी ऑलमोस्ट सेम ही है, राइट। डेटाबेस कॉन्सेप्ट वो भी सेम है, यहाँ पर एस क्यू एल भी आएगा, राइट। अब ये जो टॉपिक यहाँ से ऐड किया गया है वो इमर्जेंट ट्रेंड्स, राइट, ये ट्रेंड्स के क्वेश्चंस जो टॉपिक्स है जो यहाँ से आ गए हैं, क्या टॉपिक्स है मैं आपको बताऊंगा, मेंशन करूंगा। और उसके अलावा पांडास, ये एक नई चीज है, क्योंकि डेटा हैंडलिंग यूजिंग पांडास ये एक नई चीज है और ये यहाँ पर ऐड किया गया है। उसके अलावा कंप्यूटर नेटवर्क्स, ये टॉपिक्स सेम है, बट ये जो नया टॉपिक यहाँ से ऐड हुआ है वो है आपके पास सोशल इम्पैक्ट्स, राइट, ये यहाँ पर ऐड हुआ है। अब ये सिलेबस किसके बेसिस पर बनाया गया, सिलेबस क्यों चेंज हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप सिलेबस पढ़ना चाहते हो, अगर आप पीजीटी की तैयारी करना चाहते हो, तो पहला और सबसे बेसिक चीज ये है कि आप इलेवेंथ क्लास के जो स्टूडेंट्स की बुक्स है आप उसको पढ़ो।
एन सी ई आर टी का जो सिलेबस है, एन सी ई आर टी का सिलेबस जो है वो आपको पहले से कवर करना है। अगर आप एन सी ई आर टी का सिलेबस अगर आप पहले कवर करेंगे तो उससे आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको होने वाला है। तो उसके लिए करना क्या है कि सबसे पहला काम यह है कि आप एन सी ई आर टी की जो स्टैंडर्ड बुक है इस बुक को आप लो, और ये जो बुक है ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, राइट, ये syllabus completely free of cost, आपको कुछ पे करने की जरूरत नहीं होती है। तो आप इस वेबसाइट पर जाओ और इस पर्टिकुलर जितने भी टॉपिक्स है आप यहाँ से उसको देखोगे। ओके, अब उसके बाद जो नए जो ये इलेवेंथ क्लास की बुक है, दो तरह की बुक हमारे पास आएगी, एक इलेवेंथ क्लास और एक है ट्वेल्थ क्लास। अब जैसे ये इलेवेंथ क्लास है, अगर आप इलेवेंथ क्लास का सिलेबस आप चेक करोगे तो वहां पर कंप्यूटर सिस्टम्स के बारे में पूछा गया है कि आपके पास कंप्यूटर कैसे क्रिएट किया गया, आपके पास सी पी यू क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। उसके अलावा आपके पास नंबर सिस्टम क्या आप पढ़ोगे, फिर इमरजेंसी you know trends क्या क्या है, जैसे इस समय पर ए आई पे काम चल रहे हैं, इस समय पर बिग डेटा पे काम चल रहा है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे काम कर चल रहा है, तो ये जो नया ट्रेंड्स क्या है वो ट्रेंड्स यहाँ पर मेंशन किया गया है। उसके अलावा फिर एल्गोरिथम्स क्या क्या होती है, राइट। जब भी मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात करते हैं कि एल्गोरिथम के जो बेसिक्स है वो बेसिक्स के ऊपर क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। उसके अलावा पाइथन, जैसे बताया था कि हमारे पास पाइथन कवर्ड है, ये आपकी इलेवेंथ क्लास में है। उसके अलावा आपके पास फ्लो ऑफ कंट्रोल, राइट, ये यहाँ पर मेंशन है, फंक्शंस मेंशन है, स्ट्रिंग्स के बारे में है, तो ये स्ट्रिंग जो है ये सभी पाइथन के ऊपर ही है। उसके अलावा लिस्ट जो है वो भी पाइथन के अंदर है, टपल्स एंड डिक्टेशनर्स ये भी आपके पास पाइथन के अंदर ही आती है। उसके बाद ये जो नया जो एरिया मैंने आपको बताया which is social impact, तो इम्पैक्ट्स क्या है वो यहाँ पर मेंशन है। और ऐसे ही अगर मैं ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस आप चेक करोगे तो वहां से आपके पास पाइथन है, how to you know handling in Python, उसके अलावा फाइल हैंडलिंग इन पाइथन, फिर आपके पास स्टैक ऐड किया गया है, स्टैक जो है वो डेटा स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट है, क्यू जो है वो भी डेटा स्ट्रक्चर्स का कॉन्सेप्ट है, सॉर्टिंग जो है, इवन सर्चिंग जो है, ये सभी you know sorting और सर्चिंग जो है ये दोनों uh, इसी पाइथन में यहाँ पर आता है। अब यहाँ से डी बी एम एस का सिलेबस यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है, जिसपे एस क्यू एल मेजरली फोकस करते हैं कि एस क्यू एल की जो कंप्लीट सिलेबस है वो यहाँ से मेंशन यहाँ पर किया गया है। उसके अलावा कंप्यूटर नेटवर्क सेम टॉपिक है और डेटा कम्युनिकेशन सेम कॉन्सेप्ट है, राइट, और सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स ये भी यहाँ पर मेंशन है कि आपके पास एंटीवायरस क्या होता है, स्पैम क्या होता है और क्या क्या फायरवॉल क्या होता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर सिलेबस यहाँ पर आता है। और लास्ट में हमारे पास है प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, ठीक है, कि आप कुछ प्रोजेक्ट पे यहाँ पर काम करते हो। अब जो सिलेबस है, जैसे बताया कि सेम सिलेबस है लेकिन जो इलेवेंथ क्लास का सिलेबस है और जो ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस है वो ही यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो अगर आप पीजीटी कंप्यूटर साइंस की तैयारी करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम क्या होता है कि आप इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास का जो बुक है उसको यूज करो। एनसीईआरटी जो स्टैंडर्ड बुक है पहले उसको आप रेफर करो, उसके रेफर करने के बाद उसके सारे सिलेबस को आप कवर करो। उसके बाद फिर आपको अपनी जो स्टैंडर्ड एक एक्स्ट्रा बुक है, रेफरेंस बुक्स हैं, वो आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब जैसे मैं आपको यहाँ से मेंशन करता हूँ, जनरली जो बच्चे यूज़ करते हैं, this is Samita Arora, right. Samita Arora, इसका जो इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास जो बुक है आप इसी बुक को यूज़ करो and that will be enough, right. इन दोनों को अगर आप सबसे पहले अच्छे से आप कर लोगे तो बहुत अच्छे चांसेस है कि आप पीजीटी एग्जाम को इजीली क्लियर कर पाएँ, राइट। अब इसके अलावा ये सभी जो कोर्सेज हैं वो हमारे पास you know DigiiMento में हमारे पास ये सारे कोर्सेज मैंने वहाँ से भी कवर किया हुआ है। और अब because syllabus changes हुए हैं चेंज हुए हैं तो हम लोग भी एज सुन एज पॉसिबल हमारे वीडियोस भी आपके साथ अवेलेबल होंगे और मैं भी अब द बहुत ज़्यादा स्पीड से मैं एक कॉन्सेप्ट अब आपको बता रहा हूँ, ओके। तो जस्ट फिर let's wait for one week. इस वीक के अंदर हमारी सारी जो नई क्लासेस है वो सभी आपके पास अवेलेबल हो जाएंगी और आपको इसकी कोई फिर वरी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं रहेगी, ओके। चलो, so I hope you like the session. Session आपको अच्छा लगा होगा। Now let's meet to the next session, और नेक्स्ट सेशन पे अब हम इसके जो सिलेबस के जो कॉन्सेप्ट है हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, okay. Have a good time to all of you and bye bye.